नमस्कार दोस्तों, फटाफट से जानेंगे देश के सभी राज्यों का अगले आने वाले 24 से 48 घंटों का मौसम का हाल कैसा रहने वाला है, कहां पर बारिश होने वाली है और कहां पर आंधी तूफान को लेकर भारी अलर्ट जारी करते हुए लोगों को सावधान और सतर्क रहने को भी कह दिया गया है। तो दोस्तों, मौसम विभाग ने बताया है कि दिल्ली एनसीआर में अगले अड़तालीस घंटों तक जो है बारिश को लेकर अनुमान नहीं जताया गया है। वहीं मौसम विभाग ने उत्तराखंड समेत देश के चौदह राज्यों में अगले अड़तालीस घंटों के दौरान भारी बारिश होने की भी चेतावनी जारी कर रखी है। इन राज्यों में जो है उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, असम, सिक्किम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और तमिलनाडु जैसे राज्य शामिल है। यहाँ पर अगले 24 से 48 घंटों में जमकर बारिश होने के भी आसार मौसम विभाग के द्वारा जताए गए हैं। इसी के साथ मौसम विभाग ने बताया है कि दिल्ली एनसीआर में अगले दो से तीन दिनों तक बारिश नहीं होगी। वहीं अगले तीन से चार दिनों के दौरान बारिश को लेकर भी अनुमान है। इसके बाद जो है गर्मी रहने वाली है। दिल्ली में कल अधिकतम तापमान पैंतीस पॉइंट चार डिग्री और न्यूनतम तापमान सत्ताईस पॉइंट सात डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था। वहीं आज मैक्सिमम टेम्परेचर जो है पैंतीस डिग्री और मिनिमम टेम्परेचर अट्ठाईस डिग्री के आसपास रह सकता है। वहीं आपको बता दें कि दिल्ली एनसीआर में इन दिनों लोग उमस भरी गर्मी से भी परेशान हैं। इसके अलावा दोस्तों, मौसम विभाग ने कई राज्यों में जो है भारी बारिश को लेकर भी हाई अलर्ट जारी किया है। दोस्तों, एक एक करके देश के सभी राज्यों का मौसम का हाल जो है विस्तार रूप से मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कहां पर क्या कुछ होगा। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और जो लाल वाला बटन है इसको दबाकर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो पास वाला बेल आइकन है इसको भी जरूर से दबा दीजिएगा। और यहाँ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप अपने राज्य, जिले, क्षेत्र या अपने गाँव का नाम आप जहाँ कहीं पर भी रहते हैं हमें कमेंट करके सही सही से जरूर बता दीजिएगा, ताकि अगले आने वाले वीडियो में जो है हम आपको आपके क्षेत्र से संबंधित, आपके गाँव से संबंधित मौसम की सही जानकारी, सटीक जानकारी आपको उपलब्ध करा सकें। तो फटाफट से जानते हैं अगले आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान जो है संपूर्ण भारत का मौसम का हाल कैसा रहने वाला है। तो दोस्तों, मौसम विभाग ने बताया है कि बिहार, झारखंड के कुछ हिस्सों में, उप हिमालय पश्चिम बंगाल, असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, नागालैंड के कुछ हिस्सों में और हिमाचल प्रदेश सहित उत्तराखंड में जो है और इसके आसपास के इलाकों में भी हल्के से लेकर मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश होने की संभावना मौसम विभाग के द्वारा जताई गई है। वहीं अगले आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान जो है पूर्वोत्तर भारत, ओडिशा, छत्तीसगढ़, पूर्वी उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, दक्षिणी आंतरिक कर्नाटक, रायलसीमा और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के कुछ हिस्सों में हल्की से लेकर मध्यम बारिश होने की पूरी पूरी संभावना है। इसी के साथ गंगा पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, गुजरात, कोंकण और गोवा, तटीय कर्नाटक, लक्षद्वीप, जम्मू कश्मीर और उत्तरी पंजाब सहित तटीय आंध्र प्रदेश में भी और इसके आसपास के इलाकों पर भी जो है हल्की से लेकर मध्यम बारिश होने की संभावना मौसम विभाग के द्वारा जताई गई है। इसी के साथ दोस्तों बात करें कि बीते चौबीस घंटों के दौरान जो है संपूर्ण भारत का मौसम कैसा रहा, यानी कि कहां पर बारिश हुई और कहां पर आंधी तूफान रिकॉर्ड किया गया है। दोस्तों, मौसम विभाग ने बताया है कि पिछले चौबीस घंटों के दौरान जो है बिहार, हिमाचल प्रदेश, पूर्वी उत्तर प्रदेश, उप हिमालय पश्चिम बंगाल, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के कुछ हिस्सों में और आंध्र प्रदेश के दक्षिणी तट पर जो है हल्की से लेकर मध्यम बारिश हुई है और कुछ स्थानों पर जो है भारी बारिश भी दर्ज की गई है। वहीं उत्तराखंड, गंगे पश्चिम बंगाल, रायलसीमा, तमिलनाडु और कोंकण सहित गोवा में भी हल्की से लेकर मध्यम बारिश दर्ज की गई है बीते चौबीस घंटों के दौरान।
जबकि जम्मू कश्मीर, उत्तरी पंजाब, दिल्ली, उड़ीसा, बिहार, झारखंड, तटीय आंध्र प्रदेश, तटीय कर्नाटक, गुजरात, दक्षिण पश्चिमी मध्य प्रदेश, उत्तर पूर्व भारत में भी कुछ स्थानों पर और दिल्ली सहित लक्षद्वीप में भी जो है एक दो स्थानों पर हल्की से लेकर मध्यम स्तर की बारिश रिकॉर्ड की गई है बीते चौबीस घंटों के दौरान। तो दोस्तों, ये था संपूर्ण भारत का अगला आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों का मौसम का पूर्वानुमान। अभी आपके क्षेत्र का मौसम कैसा है और आप किस क्षेत्र से हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइएगा, ताकि अगले आने वाले वीडियो में जो है हम आपको आपके क्षेत्र से संबंधित, आपके गाँव से संबंधित मौसम की सही जानकारी, सटीक जानकारी आपको उपलब्ध करा सकें। और अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो जरूर से कर दें और इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं हम अगले वीडियो में।